जीवन परिचे, शास्त्रिय गायका, श्री लक्ष्मी शंकरजी श्रीमती लक्ष्मी शंकरजी सितार वादक पंडित रविशंकरजी की भाभी थी, जिन्होंने पहले भरतनाट्यम और कत्थ किल्मृत्यों में दक्षता प्राप्त की किन्तु बाद में सफल गायका हुई, आप ख्याल, ठुम्री और भजन समान अधिकार स्रे गाती थी केवल इतना ही नहीं, कई भारतिय भाषाओं के गीत बड़े ही स्वाभाविक धंग से गाती थी, हिंदी, बंगाली, मराथी, गुजराती, पंजाबी, तमिल, मल्यालम, कन्नर और तेलगू में से जिस भाषा में गीत गाती थी, मालूम परता था कि अपनी मात्र भाषा में गा रही हैं, तमिल चित्रपट, तुलसीदास, में नायका का भी अभिनय कर चुकी हैं, और आंधिया, मस्ताना, धर्ती के लाल, दो फूल, राधा कृष्न आधी चित्रपटों में प्रिष्ठ भूमी संगीत, प्लेबेक, दे चुकी हैं, पांच वर्ष की अवस्था से मद सावरन संगीत के, अनुकूल नहीं था, भले घर की लड़कियां संगीत से दूर रहा करती थी, इनका परिवार भी प्राचीन विचारधारा का था, किन्तु लक्ष्मी शनकर की मा की हट के कारण उन्हें रित्य की शिक्षा मिलने लगी, कुछ समय के उप्रांतह प्रसिध नर्तक उदेशंकर मदरास गए, वे इनको नैसकिक प्रतिभा से बड़े प्रभावित हुए, मा की आग्या से वे, उदेशंकर के साथ अल्मोडा चली गई जहां उन्होंने सांस्कृतिक केंद्र में कतकली और मनिपुरी मृत्य शिक्षा प्राप्त की, शीग रही इनमें कुशल हो गई, कुछ दिनों के उप्रांत इनकी भेट श्री उदेशंकर के छोटे भाई श्री, राजेंद्र शंकर से हुई जिनके साथ विवाह सूत्र बंधन में बंध गई, लक्षमी शंकर को अपनी कला साधना में अपने पती से प्रोटसाहन मिला, डॉक्टरों की सलाह से उन्होंने नृत्य छोड़ दिया और हिंदुस्तानी शास्त्रिय संगीत सीखने लगी, सन 1954 में पतियाला घराने के उस्ताद अब्दुलरह्मान अक्तर खा के संपर्क में आई और उनसे शास्त्रिय संगीत की शिक्षा लेने लग बीच बीच में डॉक्टर बियार देवधर से संगीत ज्यान प्राप्त करती रही, सन 1957 से आकाश्वानी के विभिन केंगरों से अपना कार्यक्रम प्रसारित करने लगी, आपके कई रिकॉर्ड भजन, गीत वर थुम्री के बन चुके हैं जो आकाश्वानी से यदा कदा प् सन 1926 में जम्षेदपुर के एक प्रतिष्ठित मदरासी परिवार में हुआ, श्रीमती लक्ष्मी शंकर बहुत सरल, स्वभाव की महिला थी, जिन्हें तड़क भड़क पसंद नहीं थी, घर ग्रहस्थी का काम बड़ी सुव्यवस्थित धंग से चलाती थी, संगीत साधना में रत रहते हुए भी पती और बच्चों की देख रेक स्वयम करती थी, आपके गायन में बड़ा आकर्शन था, स्वर मधुर और निर्दोश थी, अधिक तयारी आपको पसंद नहीं, राग ताल में संतुलित रखते हुए भाव पर बहुत बल देती थी, थुम्री और भजन में मानू मधुर स्वरों की फुहार उनने लगती होुए उदे शंकर की नृत्य पार्टी के साथ नर्तकी के, रूप में तथा बाद में गायका के रूप में कई बार विदेश का ब्रमन कर चुकी हैं। प्रत्य एक बार हिंदुस्तानी संगीत का सफल क पार्यक्रम देकर भारत का मस्तक उंचा किया।